हेलो गाइस, तो यार bitcoin की मार्केट में ओवरऑल ये जो आज चार्ट बन रहा है ना, इसको अगर आप लोगों ने मिस कर दिया तो ऐसा ना हो कि आप लोग एक बहुत ही बड़ा अपना लॉस कर दें या फिर आप लोग एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी गेन करने से मिस हो जाएं। तो इस वीडियो को पूरा देखना। आज की जो बीटीसी की अपडेट्स है ना, पूरी की पूरी मार्केट की वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज कुछ ऐसी चीजें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ जो आने वाले bitcoin का जो आने वाला फ्यूचर है उसको डिसाइड करेंगी। अगर आप लोग ये वाली सपोर्ट को समझ लेते हो ना, तो फिर आप लोग ऐसा समझो कि तकरीबन आप लोग अपनी Trade जो है ना वो प्रॉफिट के अंदर बुक कर लोगे, नहीं तो लॉस भी हो सकता है। बट यहाँ पे आप लोग देखो, ये दिखाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आज ही हम लोगों ने एक Trade ओपन की थी शॉर्ट के ऊपर, एंड जब थोड़ी देर पहले मार्केट यहाँ से क्रैश हो रही थी ना, तो हमें आइडिया हो चुका था कि यहाँ से हमें कुछ प्रॉफिट होगा। एंड बारह सौ पचास डॉलर हम लोगों ने यहाँ पे अपनी Trade को क्लोज कर दिया इतने प्रॉफिट में। एंड उसके बाद ये देखो मार्केट ऐसे कुछ चलती रही, चलती रही, चलती रही, चलती रही। दो तीन घंटे के बाद एकदम से यहाँ से पंप होता है और bitcoin सीधा चला जाता है सिक्सटी टू थाउजेंड के ऊपर, मतलब अभी चल रहा है बासठ हजार आठ सौ के ऊपर। लेकिन दिक्कत क्या आ रही है, दिक्कत मैं आपको बताता हूँ, जिसकी वजह से altcoin भी सारे डाउन हो रहे हैं और bitcoin की मार्केट तो काफी टाइम से इधर ही अटकी हुई है sixty thousand, sixty five and fifty nine. तो इससे आगे क्यों या फिर नीचे क्यों नहीं जा रहा वो आप लोगों को बताता हूँ। बट ये जो स्क्रीनशॉट मैंने आपको दिखाया ना, ये पेमेंट, अ, मैं आपको अपना एक सीक्रेट बता देता हूँ। आज जो भी मैं फ्यूचर Trade के ऊपर मतलब प्रॉफिट बनाता हूँ, मेरा एक बाइनेंस का एक और भी अकाउंट है, तो मैं उसके अंदर वो सारा प्रॉफिट उसी टाइम शेयर कर देता हूँ। और उससे क्या करता हूँ, जो भी मीम क्वाइन या फिर छोटे मोटे क्वाइन बाइनेंस पे लिस्ट होते हैं तो मैं वो प्रॉफिट वाली मनी से ना उसको बाय कर लेता हूँ। इन फ्यूचर में फायदा हो सकता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि हम लोग नहीं जानते कि आने वाला bitcoin कौन सा होगा, तो इसीलिए सभी मैं ही थोड़ा थोड़ा करके Invest कर देता हूँ। तो अगर आप ऐसे करते हो तो बहुत फायदा होगा। बट अभी चलते हैं मार्केट की तरफ के आखिर ये चक्कर क्या हो रहा है। तो देखो दोस्तों, कुछ दिन मैंने आप लोगों को बताया था कि bitcoin की जो सपोर्ट हमें दिखाई दे रही थी ना कि, अ, जब bitcoin क्रैश करके आया था, अ, फिफ्टी एट थाउजेंड पे, तो उस टाइम पे मैंने आपको बताया था कि अगर ये सिक्सटी सिक्स पे आता है तो ऐसा समझो bitcoin पचास हजार से भी नीचे आ सकता है। लेकिन वो सपोर्ट थी नहीं टूटी एंड वहां से bitcoin ने पंप किया और सीधा चला गया था पैंसठ हजार के ऊपर। लेकिन वहां से एक बार दोबारा क्रैश आया और वहां से bitcoin आता है साठ हजार के ऊपर। उसके बाद ऊपर नीचे ऊपर नीचे चल रहा था। लेकिन आज यहाँ पे देखो, पहले सुबह का टाइम था, यहाँ पे bitcoin क्रैश होता है यहाँ से तिरसठ हजार से, एंड यहाँ पे देखो सिक्सटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड के ऊपर है, साठ हजार सात सौ के ऊपर इसने यहाँ पे गिग लगा दी एक। एंड धीरे धीरे यहाँ पे चलता गया चलता गया। ये एक बहुत ही बड़ा पैटर्न है, अगर आप लोग पिछले तीन चार सालों में ना bitcoin को फॉलो कर रहे हो तो मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे गिग लगाता गया एंड यहाँ पे देखो, यहाँ से इसने पंप किया, सीधा सीधा पंप करते करते अब ये पहुंच चुका है बासठ हजार नौ सौ के ऊपर इस टाइम पे Trade हो रहा है। मे बी यहाँ से पंप करके पैंसठ हजार के ऊपर भी पहुंच जाए, किसी भी टाइम ऐसा हो सकता है। यहाँ पे चांसेस क्या लगते हैं, बट क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोगों ने altcoin के अंदर Invest कर रखा है, bitcoin के अंदर कर रखा है, तो लोग परेशान है कि यार हाल्विंग हो चुकी है, bitcoin अभी तक भी पंप नहीं कर रहा, तो मसला क्या हो रहा है। तो मैं आपको समझाता हूँ। देखो दोस्तों, पिछली जितनी भी प्रिडिक्शन मैंने की है ना, ऑलमोस्ट 99% जो है ना वो बिल्कुल ठीक हुई है। ऐसा नहीं है कि मैं फ्यूचर देख सकता हूँ या फिर मुझे कहीं से ड्रीम आता है, ख्वाब में देख लेता हूँ। फंडामेंटल एंड टेक्निकल एनालाइज करके हम लोग देखते हैं और काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े ग्रुप में भी हम लोग ऐड हैं, सीनियर लोगों से डिस्कस होती है, उसके बाद जो रद्द अमल होता है या फिर जो हमारे बनती है माइंड के अंदर एक इमेज bitcoin मार्केट की, वो आपके सामने शेयर करते हैं। अब यहाँ पे इसने जो गिग लगाई है ना, ये, ये बड़ी खतरनाक है। कितने पे लगाई है? साठ हजार सात सौ के ऊपर, और यहाँ से नीचे नहीं गिरा। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि अगर तो देखो दोस्तों, साठ हजार सात सौ, चलो पाँच सौ लगा लो, सिक्सटी थाउजेंड से अगर bitcoin नीचे गिरता है, मतलब साठ हजार पाँच सौ से, यहाँ पे मैं आपको समझाने के लिए अगर देखूं तो ये देखो, ये वाली लाइन अगर वो क्रॉस करता है ना, अभी तो पंप कर चुका है, ठीक है, अगर ये यहाँ पे आता है ना bitcoin एंड यहाँ पे लगा लेता है एक डंप, तो ऐसा समझो कि यार bitcoin जो है ना वो फिफ्टी नाइन, फिफ्टी एट या फिफ्टी फाइव थाउजेंड पे भी आ सकता है अगर वो ये वाली लाइन को तोड़ता है तो, मतलब साठ हजार सात सौ से नीचे आता है तो फिर रेड जोन हम लोगों के लिए बढ़ जाता है। लेकिन जो मुझे लगता है ना, यहाँ से bitcoin का ये आखिरी डंप था, ऐसा नहीं लगता कि साठ हजार से अब नीचे गिरेगा। हो सकता है कि, अ, सिक्सटी वन, सिक्सटी टू पे अभी चल रहा है, सिक्सटी पे आए एंड उससे नीचे ना गिरे। लेकिन ये जो चार्ट बन रहा है ना, ऐसा लगता है कि अब जो हाल्विंग के बाद जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे ना कि bitcoin की मार्केट ऊपर जाएगी, तो लगता ऐसे है कि मार्केट ऊपर जाएगी, क्योंकि उसका एक सबसे बड़ा प्रूफ ये है कि पिछले, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूंगा, चौबीस घंटे में अगर लिक्विडेशन देखी जाए तो, अ, थर्टी नाइन मिलियन की हुई है। वैसे नॉर्मल जो डेज थे ना पिछले मंथ, तो चौबीस घंटे में वन वन बिलियन भी लॉस हुआ है यहाँ पे। तो इसका मतलब है कि मार्केट की, अ, के अंदर ना पैसा इतना डूब नहीं रहा लोगों का, तो ये एक अच्छा सिग्नल हो सकता है हम लोगों के लिए। जो लोग इस मार्केट को जानते हैं ना, वही लोग इस चीज़ को समझ पाएंगे। अगर आप लोग न्यू आए हैं तो ये सारी चीज़ें मुझे लगता है कि आपके दिमाग से ऊपर निकल जाएंगी। बस आप लोगों ने इस चीज़ को मद्देनज़र रखना है कि यार ये वाली सपोर्ट नहीं टूटनी चाहिए साठ हज़ार सात सौ नीचे, मतलब साठ हज़ार सेवन हंड्रेड से नीचे bitcoin नहीं आना चाहिए।
फिर हम लोगों के लिए बात जो है ना थोड़ा ख़तरनाक हो सकती है। बट मुझे लगता है कि यहाँ से अब मार्केट जाएगी पैंसठ हज़ार के ऊपर धीरे धीरे करके और ऊपर निकल जाएगी। देखते हैं क्या होता है। अगर मार्केट में कोई ऐसी वैसी न्यूज़ नहीं आती, जैसे कोई आ जाती है इन्वेस्टर को लेके या फिर पिछले दिनों जंग हुई थी इसराइल और ईरान की, ऐसी कोई न्यूज़ नहीं आती तो नॉर्मल मार्केट जो है ना ऊपर जा सकती है। बाकी सोलाना की बात करें, altcoin की बात करें, देखो यार पहले तो मैं आपको बता दूं कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि bitcoin या फिर बाइनेंस से पैसा कमाने के जो तरीके आप लोगों को इस चैनल में फ्री में मिलते हैं ना, इतनी आसानी से कोई भी पूरे यूट्यूब पे आपको नहीं बताएगा, तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। और बाकी altcoin का सीन ये हो रहा है कि यार इनके अंदर से ना लोग पैसा अभी निकाल रहे हैं, क्योंकि मार्केट जो है ना कभी ऊपर जाती है कभी नीचे, फिर जो थोड़े बड़े क्वींस है ना, सोलाना हो गया, बीएनबी हो गया, उनमें से निकाल के मीम्स क्वीन के अंदर डाल लिया, क्योंकि वो आने वाले इन फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट दे सकते हैं। अभी सारे मीम्स कॉइन जो है ना वो गिरे हुए हैं bitcoin को लेके, क्योंकि यार आप लोग खुद देखो कि कुछ दिन पहले मार्केट सत्तर हजार के ऊपर थी और सब लोग ये सोच रहे थे, हम भी यहाँ तक चले गए थे कि मार्केट जो है ना एक लाख तक चली जाएगी इजीली, बट आपके सामने है जिस तरीके से मार्केट ने बिहेवियर उसने अपना दिखाया। बट अभी के लिए इतना याद रखना, ये वाली सपोर्ट नहीं टूटनी चाहिए। एंड सोलाना के अंदर या फिर बीएनबी के अंदर आप लोगों ने इन्वेस्ट कर रखा है तो दिक्कत वाली बात नहीं है, अगले कुछ दिनों में जैसे ही ये मार्केट पंप करेगी तो सारे कॉइन जो है ना वो आपको रिकवरी करके देंगे, यहाँ तक कि प्रॉफिट में आप लोग बुक करोगे। लेकिन इतना बताना चाहूंगा एंड में कि भूल के भी अभी जो है ना वो फ्यूचर Trade स्टार्ट मत करना, मार्केट आपको लिक्विडेट कर देगी भाई, पता भी नहीं चलेगा, चाहे जितना भी आपका मतलब पोर्टफोलियो पड़ा है ना सारा का सारा उड़ जाएगा। आप बिलीव करो कि आप नहीं लगाओगे। अभी ये टाइम है स्पॉट के अंदर एंट्री डालने का, तो इसके अंदर इन्वेस्ट करो, बाकी फ्यूचर को अभी रहने दो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छी अपडेट के साथ। Take care.